तो दोस्तों अब हम यहां पर प्रिश्ण वाली 3.4 का प्रिश्ण दूसरा सौल्व करेंगे इनको जो दूसरे में 3.4 प्रिश्ण उनको हमें बिलोपन विधी से सौल्व करना है सर्त बना करके तो यहां पर पहला ही देखेंगे दूसरे का यदि हम अंस में एक जोड़ने हम इस परकार के प्रिश्ण सौल्व कर चुक हैं लेकिन वहां पर प्रतिस्थापन विधी से सौल्व करना था यहां पर बिलोपन विधी से सौल्व करना है हमें तो यहां पर देखेंगे हम भिन्न मान लेते हैं एक्स वटे वाई भिन्न मान ली हमने एक्स वटे वाई अब भिन में जो उपर वाला भाग होता है वह होता है अन्स और नीजे वाला भाग कहलता है और यह आपको पता होना चाहिए तो यहाँ पर सर्त देखेंगे प्रतम सर्त फॉस्ट सर्त क्या कह रही है कि यदि हम अन्स में एक जोड़ दें तथा हर में एक घटा दें अंस है X तो अंस में एक जोड़ दें और हर Y जो है इसमें एक घटा दें तो भिन कितनी हो जाती है एक में बदल जाती है तो ये एक अब यहाँ पर तिरिया गुणा करेंगे हम तो एक कगुणा X प्लस एक में होगा तो X प्लस एक ही रहेगा और Y माइनस एक कगुणा एक में होगा तो Y माइनस एक ही रहेगा X और Y को एक तरफ ले आना है और बिना X और बिना Y बाली संख्या को दूसरे तरफ ले जाना है तो X इस तरफ यह जोगा तो प्लस के Y बरावर के इस तरफ आएंगे माइनस की y हो जाएंगे प्लस के एक को बरावर को उस तरह भेज देंगे तो माइनस का एक हो जाएगा माइनस का एक ये पहले से ही है तो यहां पर x माइनस y बरावर माइनस का एक और माइनस का एक जोड़ जाएंगे क्या है वाई है यहां पर सेकंड सार्थ देखेंगे तो सेकंड सार्थ है भिन का जो है भिन है एक्स बटे वाई तो हर में एक जोड़ने हर कहलाता है नीचे वाला भाग तो एक जोड़ने हर में तो भिन कितनी हो जाती है एक बटे दो तो यहां पर एक बटे दो हो जाती है भ 2x y plus 1 कगणा एक में होगा तो रहेगा y plus 1 ही y को बरावर किस तरह प्लिए आएंगे हम तो 2x plus के y बरावर किस तरह पाए माइनस के y बरावर में एक ज़ाओं का तो इसे हम समीगाण 2 नाम देंगे अब समीगाण एक और समीगाण दो को हम बिलोपन विधी से सॉल्व कर लेंगे तो यहाँ पर हम बिलोपन विधी से तो दोनों समीगाण हम उतार लेते हैं पहले एक और दो को यहाँ पर तो यह हमने समीगाण एक उतार लिया X-Y ± 2 और यह हमने 2, it is it मesलिक कर दाल ले अब हमने ब्लोपनविदी से궁ुन करना है तो हम편 एक्स के या Y के मानों को ब्लूपित करना होता ही तो हमें यहाँ पर गुणा करने की आवज चाहता है नहीं X के या Y के मानों को देक़्एगे तो किसी एक मान को हमें बरावर चाहिए होता है तो य की मान यहां पर बरावर है अब माइनस का यहां पर है माइनस का यहां पर है य को हमें कैंसल करना तो किस प्रकार करेंगे यहां पर माइनस का हो या यहां पर प्लस का हो या फिर यहां पर प्लस का हो नीचे बाली संख्याओं को तो प्लस के दो एक्स है ये हो जाएगा माइनस के दो एक्स माइनस का वाई प्लस का वाई हो जाएगा प्लस का एक हो जाएगा माइनस के वाई और प्लस के वाई कड़ जाएगे अब यहां पर माइनस के दो एक्स मैंसे प्लस का एक्स घड़ सम्हिकार्ट एक में रखथंगे इस एक्स क Committee पर तो Y कमन आ जाएगा सम्हिकार्ट एक में X कमन रखने पर तो सम्हिकार्ट एक देखेंगे X- Y बराबर माइनस के दो तो X की जग़े पर X कमन 3- के Y बराबर माइनस के 2 जिएँ किते हूं अब यहां पर माइनस के दो को बरावर के इस तरफ ले आएंगे और वाई को बरावर के इस तरफ ले जाएंगे क्योंकि हमें वाई कमान निकालना है तो तीन यह जोंकत हो माइनस के दो बरावर के इस तरफ आएंगे तो प्लस के दो हो जाएंगे माइनस का Y बरावर को उस तरफ गया तो प्लस का Y हो जाएगा तीन और दो जुड़ जाएगे तो Y कमान कितना आ जाएगा तीन और दो पांच तो X कमान आ गया तीन और Y कमान आ गया पांच भिन मानी थी हमने X बटे Y अता भिन X कमान कितना है तीन तो 3 बटे Y कमान 5 तो भिन हो जाएगी 3 बटे 5 अता भिन 3 बटे 5 है यह हमारा आंसर है 3 बटे 5 इस परकार X की जगह पर X कमान रख दिया तो 3 उपर हो गया बटे Y की जगह पर Y कमान रख दिया तो 5 हो गया तो 3 बटे 5 हो गया भिन प्रिश्ण को अच्छी तरह से सौलब कर लिना है पर इच्छा की द्रिश्टी से बहुत अधिक महत्तव प्रश्ण है यह तो नोट कर लिए आप यहां पर प्रिश्ण दूसरे का पहले को ब्यादि आप संपूर्ण का श्याटी गड़त को हल देखना चाहते हैं तो डिस्क्र सालबू